हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Windows की ऑटोमेटिक अपडेट को कैसे बंद कर सकते हैं, कैसे डिसेबल कर सकते हैं। तो जब हम कोई काम कर रहे होते हैं और Windows का अपडेट अचानक आ जाता है तो बहुत टाइम लेता है वो अपडेट होने में और बहुत गुस्सा आता है। मैं समझ सकता हूँ आपके साथ भी ये होता होगा, मेरे साथ भी ये होता है। तो कैसे इसे डिसेबल करें, चलिए यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है सर्विसेज, इसे आप ओपन कर लें। इसके बाद आप यहाँ पर इस तरीके से आ जाएंगे, तो यहाँ कहीं पर भी क्लिक कर दें और नीचे करके एकदम नीचे आ जाइए। आपको यहाँ पर ढूंढना है Windows update, तो बिल्कुल नीचे आ जाइए। तो ये रहा Windows update, इस पर क्लिक कीजिए और राइट क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दें। यहाँ देखिए आप देख पाएंगे स्टार्टअप टाइप, तो यहाँ ऑटोमेटिक पे क्लिक है, इस पर क्लिक करें और यहाँ से इसे डिसेबल कर दें और यहाँ पर अप्लाई कर दें और ओके कर दें, यहाँ से इसे कट कर दें। तो इस तरीके से आपका Windows बंद हो जाएगा अपडेट, ठीक है। बट ये एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, ये एक टेम्पररी सोल्यूशन है। बट अगर आपको इसे परमानेंटली डिसेबल करना है तो वो स्टेप भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको अपने लैपटॉप से रन कमांड ओपन करना है। रन सर्च करें यहाँ पर और इसे ओपन कर लें। अब आपको यहाँ पर लिखना है रेज एडिट, ये लिख दें और ओपन कर लें। यहां पर यस करने बोलेगा तो यस कर दें। इस तरीके से आपका ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहां दिखाई देगा एच की लोकल मशीन, इसे क्लिक करें, ओपन कर लें। इसके बाद आपको यहां पर सॉफ्टवेयर का ऑप्शन दिखाई देगा, सॉफ्टवेयर को ओपन कर लें। यहां पर हमें ढूंढना है पॉलिसीज, तो ये रहा पॉलिसीज, इस पर क्लिक करें और अब इसके बाद माइक्रोसॉफ्ट पे क्लिक कर लें। यहां पे हमें आना है Windows पे, Windows में आना है और राइट क्लिक करना है और यहां पर न्यू पर जाना है, की दिखाई देगा, की पे क्लिक करना है। यहां पर आपको टाइप करना है Windows update.
और स्पेस नहीं देना है, स्पेस हटा देना है, ज़रा भी स्पेस नहीं होना चाहिए और इस पर इंटर कर देना है। जब आप यहाँ पर Windows update का फोल्डर बना लें तो इस पर आपको राइट क्लिक करना है और न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर की आपको दिखाई देगा। अब यहाँ आपको टाइप करना है AU और इंटर कर देना है। इसके बाद आपको AU पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आके राइट क्लिक करना है। यहाँ पर आपको न्यू दिखाई देगा और न्यू पर आएंगे तो D word thirty two bit value पे क्लिक करना है। अब यहाँ आपको लिखना है नो ऑटो अपडेट। आप ये ध्यान रखें कि यहाँ पर एक भी स्पेस ना हो, सब कैपिटल लेटर, बिना किसी स्पेस के आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। इसके बाद आप हिट एंटर कर दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर डबल क्लिक करना है नो ऑटो अपडेट पे। तो इस तरीके से ये बॉक्स ओपन होगा। बस यहाँ पर आपको डिसेबल करने के लिए वैल्यू दे देनी है, तो एक इंटर कर देना है और ओके कर देना है। इसके बाद आपका Windows update परमानेंट डिसेबल हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।